नमस्कार दोस्तों यह स्वेजुकेशन में आपका स्वागत है दोस्तों हमने आपको प्रामिस किया था कि एक पेनीर स्टॉक अपडेट करेंगे लेकिन कुछ कारण से हम टाइमली अपडेट नहीं कर पाए उसलिए मापिछ आता हूं दोस्तों आज का हमारा पेनी स्टॉक है यह देव प्री कंपणी है सुरज टेक्स्टाइल मिल्स लिमिटेड और इसके उपर आज का वीडियो है तो वीडियो को पुराएं तक देखे और चानल का अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करने जा र कंपणी है और इसका दो प्लांट है वो सुरत में और एक प्लांट है सिल्वासा में सतीन प्लांट है दोस्तों और इस कंपणी का छोटी कंपणी है दोस्तों छोटी कंपणी है उसके उपर हम डिसकस करते हैं तो इसका मार्केट क्या पहें मात्रब 261 करोड का तो इसका जो 52 week low था वो था 2.03 का, stock का PA 18 रुपीज का, book value है 6.22 का, return on capital employed है 13.4%, return on equity 11% का है, face value है 1 रुपी का, last latest quarter का जो एपीज था 0.34 है, इसका सबसे पहली बात, अच्छी बात है दोस्तों, यह textile sector की company है और इसका debt to equity 0 है, यानि इस company के पर किसी भी type का debt नहीं है, pay ratio इसका 0.93 है, यानि एक company अभी भी undervalued है, और industry P.E. 18 रुपीज है, stock P.E. 18 ही है, तो at per with industry है, book value इसका 1.89 का है, दूसरी अच्छी बात जो है, promoter का share holding यहाँ पे 75% है दोस्तों, तो यह सब positives आपको दिख रहे हैं, यह techno fundra analysis करेंगे, technical और fundamental हम दोनों बताएंगे आपको, इसका total जो number of sales है, 22.2 करोर्स है दोस्तों, अब हम यहाँ पे इसका results की बात करेंगे, तो results आप जेखेंगे quarter on quarter, तो June 20 का quarter में कपी ज़्यादा effect हुआ था, जो करोना के बाद वाला immediate quarter जो था, first वाला, तो वहाँ पे company का revenue एकदम से drop हुआ, तो September 20 में improve हुआ, उसके बाद December 20 में improve हुआ, और March 20 में भी improve हुआ, profitable company है, तो EPS भी अच्छा है company का, और EPS rising में है दोस्तों, यह quarterly results की बात की जाए, और उसके बाद अब yearly results को देखेंगे, तो yearly results में इसका results अभी down में ही है, दोस्तों, लेकिन यहाँ पे profitable company है, और profit margins से यहाँ पे improve होते हुआ दिख रहे हैं, company के profit margins में यहाँ पे improvement आई है, और आगे चलके यहाँ पे company में textile sector को government का policies benefit करेगा, दोस्तों, US का China के उपर का जो ban है, उसका effect करेगा, और आने वाले 3-4 साल में textile sector बहुत ज़्यादा growth करने का chances है, तो textile sector में IC company है, देफ परी company है, तो इसका भी growth करने का chances ज़्यादा है, तो इसलिए इस company को हमने select किया है, इसके बाद एक और pen stock हम आपके साथ share करेंगे दोस्तों, और वो भी textile sector से रहेगा, तो वो वीडियो भी हम आपको shortly launch करेंगे, तो इसका जो share capital है 22 crore का है, और इस company के पास यहाँ पर देखेंगे, तो 116 crore के results है, और यह results rising है, यह एक positive sign है, zero debt है company का borrowing एकदम बिलकुल zero है, प्रोमोटर share holding यहाँ पर देखेंगे, तो 75% का है, तो यह एक positive sign है, तो textile sector में इस type की company बहुत आगे growth कर सकती है, दोस्तों, इसलिए हमने इसको select किया, डेली चार्ट में देखेंगे, तो यह 2 रुपए से ऐसा journey करते हुए, एक कापी लंबे period तक consolidate किया, और उसके आद ब्र record देखेंगे, अगेन correction देखेंगे, अगेन उपर movement के लिए तैयार हो गया, यह daily chart हो गया, दोस्तों, weekly chart और monthly chart दोनों में आपको दिखाऊंगा, तो weekly chart में आप देखेंगे, तो यहाँ पे यह crossover बना है, और यहाँ पे यह buying signal भी था दोस्तों, आपको हमने अपना multiple stock की खोज का वीडियो आपको बनाया था, अगर उस वीडियो को follow करते तो यहाँ पे आपको buying signal मिल गया था, तो यहाँ पे देखेंगे, लगातार upward movement जारी यह stock में और अच्छी काशी तेजी जारी है, और यहाँ पे volumes भी कापी अच्छे से increase हुए है, तो volume indicate कर रहा है कि यहाँ पे और कापी movement बाकी है, अभी monthly chart को में दिखाता हूँ, तो monthly chart में भी देखेंगे दोस्तों, तो इस side में volumes कापी increase हुए है, और यहाँ पे कापी 15.69 उसके बाद एक यहाँ पे high बनाया था, यह 15.12 यह सब पार करके यह और उपर जाने वाला है, आने वाले कुछ मैनों में या कुछ सालों में, तो यह company है, यह अप लेके hold करके रख सकते हैं, यह penny stock को आपको ज्यादा चिंता करने वाली बात नहीं है दोस्तों, लेकिन ह हमारी सला, हमारा जो भी वीडियो रहता है, एजुकेशनल परपस के लिए रहता है, तो बाकी आप अपना ओन एनलेसिस करके आपका इंवेस्टमेंट डिसिजन दीजे दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक ज़रू कीजे, और जाद से जाद लोगों के साथ सेर कीजे, और आपका फिर बैक बेदीजे, दन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ,